ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाएं बैटे के हातों और टांगों के उपर तेजाब फैक के जलाने का मामला सामने आया है वहीं बच्चे के इलाज की जिम्मेदारी का सारा खर्चा खालसा एट फाउंडेशन के प्रधान जगदीज सिंग ने लिया है उन्होंने बताया कि हमें एक सूचना मिली थी कि एक कलजुगी मा जिसने अपने पांच साल के बच्चे को तेजाब के साथ उसके हातों और टांगों को जला दिया है जिसको आज सरकारी अस्पताल बटाला लेकर आए है और उसका डॉक्टरों द्वारा इलाज करवाया जा रहा है बच्चे की मासी ने बताया कि मेरी बहन के पती की मौत हो गई है और उसकी दूसरी शादी उसके देवर के साथ हुई है जिसके तीन बच्चे हैं मेरी बहन के बहार किसी व्यक्ती के साथ गलत संबंध है कुछ तेर पहले वे उस आदमी के साथ चली भी गई थी और अपनी दौनों बेटियों को मेरी तरफ छोड़ गई थी और बेटे को साथ ले गई हमें किसी से पता चला कि वे अपने बेटे क के साथ बहुत गलत वेवार कर रही है जब हमने वहां जाकर देखा तो बेटे के हाथ और टांगें जली हुई थी और उसकी एक बाजू भी तूटी हुई थी मेरी बेहन नहीं अपने पांच साल के बेटे को तेजाब के साथ जलाने की कोशिश की थी मैं भी घर से बहुत गरी भून नहीं तो मैं खुद बच्चे का इलाज करवा लेती इसलिए आज मैं संस्था के पास आई हूं जिन्हों ने इस बच्चे के इलाज की जिम्मेदारी ली है इस बच्चे दी माँ ने एदे हत्वाह दे जड़ा तज़ाब पाया क्योंकि यो शैद थी मार्द ना घर्द रिलेशनर नहुंदा करके ते ऑपने बच्चे दो जड़ा तज़ाब पाखे जड़िया हुद साथ जड़ीया हुदे कह ने मंखराब सब्सक्राइब करते हैं जो अपना अनबोल कवात्रा जी एंजियो देनाल कम करते हैं अपने वीरा देनाल डाल के जड़ी एंजियो कादियां तो चला रहे हैं असी पूरा इस पैंड नू सहयोग दे रहे हैं कि इना दे बच्चे ते जिनना भी इलाज दा खर्चा हुएगा साधी एंजियो लो कीता जावेगा प्राइम नीज 24 के लिए गुर्दास पूर से जातिंदर कुंडल की रेपॉर्ट